अगर दोस्तों आप लोग भी पंद्रह हज़ार रुपये के बजट के अंदर एक सुपर AMOLED display वाला स्मार्टफोन बाय करना चाहते हैं दो हज़ार तेईस के अंदर, तो आप लोग को ये वीडियो लास्ट तक जरूर देखना चाहिए।
नहीं, मैं नहीं मानता।
और दोस्तों तीसरे नंबर का स्मार्टफोन तो ऑलराउंडर होने वाला है, तो उसको तो आप लोग जरा भी मिस मत करना। बाकी हमारी लिस्ट में पांचवें नंबर का स्मार्टफोन आता है Poco X five five G smartphone. ये स्मार्टफोन दोस्तों आप लोगों को पूरे सात फाइव जी बैंड के साथ देखने को मिलते हैं, जिससे कि जो आप लोगों की स्मार्टफोन की फाइव जी की स्पीड होगी वो काफ़ी ज़्यादा फास्ट हो जाती है। इसके अलावा इसके अंदर आप लोगों को सिक्स पॉइंट सिक्स सेवन inch की एक फुल एच डी डिस्प्ले भी देखने को मिलती है, जो कि एक सुपर AMOLED display होने वाली है। इसके अंदर आप लोगों को वन ट्वेंटी हर्ट्ज रिफ्रेश भी देखने को मिल जाती है, जिससे कि आप लोगों की स्मूथनेस की काफ़ी ज़्यादा अच्छी होने वाली है। इसके अंदर दोस्तों आप लोगों को परफॉर्मेंस के लिए Snapdragon six nine five processor देखने को मिल जाता है, जो कि आप लोग के स्मार्टफोन को काफ़ी फास्ट बना देगा। ये स्मार्टफोन दोस्तों आप लोगों को तैंतीस वाट के सुपर फास्ट चार्जिंग और पाँच हज़ार मेगाहर्ट्ज़ की बैटरी के साथ देखने को मिलता है। इसी स्मार्टफोन के अंदर आप लोगों को अड़तालीस मेगापिक्सल के ट्रिपल कैमरा देखने को मिलते हैं, जिससे कि आप लोग एक मीडियम रेंज की फोटोग्राफी तो कर ही सकते हैं। इसके अंदर दोस्तों आप लोगों को I P fifty three rating देखने को मिलती है और यह दोस्तों स्मार्टफोन आप लोग को गेमिंग के लिए बिल्कुल परफेक्ट देने वाला है। इसके अंदर दोस्तों आप लोग को छह जी बी रैम देखने को मिल जाती है और एक सौ अट्ठाईस जी बी इसके अंदर आप लोग को इंटरनल स्टोरेज देखने को मिल जाएगी। बाकी प्राइस की बात करें तो आप लोग को अमेजोन के ऊपर सोलह हज़ार पाँच सौ अस्सी रुपये के अंदर देखने को मिलेगा, लेकिन अगर आप लोग हमारी लिंक पे जाके इसको ऑर्डर करोगे तो ये सिर्फ आप लोग को पंद्रह हज़ार रुपये के अंदर देखने को मिल जाता है। अब दोस्तों हमारी लिस्ट में चौथे नंबर का स्मार्टफोन आता है Redmi Note ten S। दोस्तों ये Redmi का सबसे परफेक्ट और सबसे बजटेबल स्मार्टफोन होने वाला है आप लोगों के लिए। इसके अंदर दोस्तों आप लोगों को सिक्स पॉइंट फोर थ्री inch की एक सुपर AMOLED display देखने को मिलती है, जो कि आप लोगों को गोरिल्ला ग्लास की सिक्योरिटी के साथ देखने को मिलती है। कैमरे की बात करें तो इसके अंदर आप लोगों को सिक्सटी फोर मेगापिक्सल की क्वाड कैमरा देखने को मिलते हैं और तैंतीस वाट के फास्ट चार्जिंग और पाँच हज़ार मेगाहर्ट्ज़ की इसके अंदर आप लोगों को बैटरी देखने को मिल जाती है। यह दोस्तों आप लोगों को साइड फिंगरप्रिंट लॉक के साथ देखने को मिलेगा और इसके अंदर आप लोगों को परफॉर्मेंस के लिए MediaTek Helio G ninety five को प्रोसेसर देखने को मिल जाता है। इसकी दोस्तों जो स्मूथनेस होगी और जो फिनिशिंग होगी वो आप लोगों को काफ़ी अच्छी लगने वाली है। बाकी इसकी बैक की डिजाइनिंग भी आप लोगों को काफ़ी अच्छी लगेगी। बाकी प्राइस की बात करें तो ये स्मार्टफोन आप लोगों को चार जी बी रैम और चौंसठ जी बी इंटरनल स्टोरेज के साथ अमेजोन के ऊपर चौदह हज़ार नौ सौ निन्यानवे के अंदर ही देखने को मिल जाता है। अब दोस्तों हमारी लिस्ट में तीसरे नंबर का स्मार्टफोन आता है iQOO Z six. दोस्तों ये एक बेस्ट ऑलराउंडर स्मार्टफोन होने वाला आप लोगों के लिए। इसके अंदर दोस्तों आप लोगों को six point four three inch की एक फुल एच डी डिस्प्ले देखने को मिलती है, जो कि एक सुपर AMOLED display होने वाली है। इसके अंदर अंदर दोस्तों आप लोगों को इसकी डिस्प्ले के अंदर इसका फिंगरप्रिंट लॉक देखने को मिलता है, जिससे कि ये स्मार्टफोन काफ़ी ज़्यादा अच्छा बन जाता है। ये स्मार्टफोन दोस्तों आप लोगों को स्नैपड्रैगन के काफ़ी अच्छे खासे प्रोसेसर के साथ देखने को मिलेगा, जिससे कि इस स्मार्टफोन की जो स्पीड होगी काफ़ी ज़्यादा फास्ट हो जाती है। ये स्मार्टफोन दोस्तों आप लोगों को चौवालीस वाट के फास्ट चार्जिंग और पाँच हज़ार मेगाहर्ट्ज़ की बैटरी के साथ देखने को मिलता है। बाकी प्राइस की बात करें तो यहाँ स्मार्टफोन आप लोगों को चार जी बी रैम और एक सौ अट्ठाईस जी बी इंटरनल स्टोरेज के साथ अमेजोन के ऊपर चौदह हज़ार चार सौ निन्यानवे के अंदर देखने को मिल जाएगा।
अब दोस्तों हमारी लिस्ट में दूसरे नंबर का स्मार्टफोन आता है Realme Narzo N fifty five smartphone. दोस्तों ये Realme का सबसे बजटेबल और सबसे बेस्ट स्मार्टफोन होने वाला है आप लोगों के लिए। अगर दोस्तों आप लोगों का बजट तेरह हज़ार रुपये तो ये स्मार्टफोन आपके लिए बिल्कुल परफेक्ट होगा। इसके अंदर दोस्तों आप लोगों को six point seven two inch की एक सुपर Amoled display देखने को मिलती है, जिसके अंदर आप लोगों को नाइन्टी हर्ट्ज रिफ्रेश देखने को मिल जाती है। बाकी इसके अलावा इसके अंदर आप लोगों को तैंतीस वाट का फास्ट चार्जिंग और पाँच हज़ार मेगाहर्ट्ज़ की बैटरी भी देखने को मिल जाती है। इसके कैमरे क्वालिटी की बात करें तो इसके अंदर आप लोगों को सिक्सटी फोर मेगापिक्सल के ए आई कैमरा देखने को मिलते हैं और इसके अंदर आप लोगों को seven point nine M M की एक थिंक लाइट वेट देखने को मिलता है, जिससे कि यह स्मार्टफोन काफी ज्यादा स्लिमेस्ट का आप लोगों को फील कराने वाला है। बाकी दोस्तों इसकी जो प्रीमियम डिजाइनिंग होगी वो आप लोगों को काफी स्मूथ लगेगी और काफी अच्छी लगेगी दिखने में, और ये स्मार्टफोन दोस्तों आप लोगों को काफी अच्छा लगने वाला है। बाकी दोस्तों प्राइस की बात करें तो ये Realme का स्मार्टफोन आप लोगों को छह जी बी रैम और एक सौ अट्ठाईस जी बी इंटरनल स्टोरेज के साथ देखने को मिलेगा और इसकी जो प्राइस होगी अमेजोन के ऊपर वो आप लोगों को बारह हज़ार नौ सौ निन्यानवे के अंदर देखने को मिल जाएगी। अब दोस्तों हमारी लिस्ट में पहले नंबर का स्मार्टफोन आता है Samsung Galaxy M forty five G smartphone. अगर दोस्तों पंद्रह हज़ार रुपये के बजट के अंदर एक फाइव जी स्मार्टफोन लेना चाहते हैं तो यह सैमसंग का स्मार्टफोन आपके लिए बिल्कुल परफेक्ट होने वाला है। इसके अंदर दोस्तों आप लोगों को सिक्स पॉइंट सिक्स इंच की एक फुल एच डी डिस्प्ले देखने को मिलती है, जो कि एक Amoled display होगी। इसके अंदर दोस्तों आप लोगों को नाइन्टी हर्ट्ज रिफ्रेश भी देखने को मिल जाती है, जिससे कि इस स्मार्टफोन की आप लोगों को जो डिस्प्ले होगी काफी स्मूथ लगने वाली है। इसके अलावा कैमरे की बात करें तो इसके अंदर आप लोगों को पचास मेगापिक्सल के ट्रिपल रेयर कैमरा देखने को मिलते हैं और तेरह मेगापिक्सल का इसके अंदर आप लोगों को सेल्फी कैमरा भी देखने को मिल जाता है। बाकी दोस्तों ये एक सैमसंग का स्मार्टफोन आप लोगों को एंड्रॉइड थर्टी ऑपरेटिंग सिस्टम के साथ देखने को मिलेगा। इसके अंदर दोस्तों आप लोगों को एक्सिनोस का तेरह सौ तीस प्रोसेसर भी देखने को मिल जाता है, जो कि सैमसंग के स्मार्टफोन को काफी ज्यादा फास्ट बना देगा। बाकी प्राइस की बात करें तो ये स्मार्टफोन दोस्तों आप लोगों को पंद्रह हज़ार रुपये की रेंज के अंदर बिल्कुल परफेक्ट देखने को मिलेगा। इसके अंदर दोस्तों आप लोगों को पच्चीस वाट का फास्ट चार्जिंग और छह हज़ार मेगाहर्ट्ज़ की बैटरी भी देखने को मिल जाती है। बाकी दोस्तों इसकी जो स्मूथ बैक होगी वो आप लोगों को काफी अच्छी लगने वाली है और इसका जो बैक कवर होगा वो आप लोगों को काफी अच्छा फील भी करा देगा। बाकी दोस्तों इसकी प्राइस की बात करें तो ये आप लोगों को चार जी बी रैम और एक सौ अट्ठाईस जी बी इंटरनल स्टोरेज के साथ अमेजोन के ऊपर चौदह हज़ार चार सौ रुपये के अंदर देखने को मिल जाएगा। बाकी दोस्तों ये थे इसे टॉप फाइव बेस्ट स्मार्टफोन जिनके अंदर आप लोगों को सुपर Amoled display देखने को मिलती है और ये सारे के सारे स्मार्टफोन आप लोग को पंद्रह हज़ार रुपये के बजट के अंदर बिल्कुल परफेक्ट देखने को मिलेंगे। बाकी दोस्तों वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर देना और जाने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर देना। बाकी आप लोगों से मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए बाय।